आप सभी का एक बार फिर स्वागत है SPN9 के इस खास कारी करम में और मैं हूँ आपके साथ फरहान दिल्ली हिंसा हो या नागरिक्ता संसोधन कानून के खिलाफ हो रहे प्रदर्शन हो देश व्यापी प्रदर्शन चल रहा है राश व्यापी प्रदर्शन की घोशना बहुत ही पहले कर दी गई थी और जो की फैलता चला जा रहा है शाहीन बाग केंदर बना हुआ है शाहीन बाग में प्रदर्शन अभी जारी है भले ही दिल्ली में एक बड़ी हिंसा को अंजाम दिया गया है उसमें पुलिस का पक्षपात पूर्ण रवया भी सामने आ रहा है यह मैं उत्तर प्रदेश पुलिस भी इस बास से चूती नहीं है उत्तर प्रदेश पुलिस पर भी इसी प्रकार के आरोप लगाया जा रहा है कि उनका रवया पक्षपात पूर्ण है इमांदारी से कारे बिलकुल नहीं किया जा रहा है यह रवया जो चल रहा है जिस तरह प्रतार समूदाए को निशाना बनाया जा रहा है लगता था सता धरी दल को के यह बात केवल भारत के अंदर रह जाएगी और बहर कहां सख जाएगी लेकिन इस बात ने अपना विस्तार अतना बढ़ा लिया कि ब्रिटेन में भी प्रिदर्शन हो रहे हैं हमने कारिकरम में इस बात का इस पश्टी करण किया है कि बिटेन में लगातार इस बात को लेकर प्रिदर्शन हो रहे हैं अमेर की सांसत भी नाराज हैं पाकिस्तान से इमरान खान ने भी टिपड़ी की है कुडाल कामरा हो अनुराक कश्याप हूं लगातार अलोशना की जा रही हैं दिल्ली हिंसा को लेकर वही बंगला देश में बी इस हिंसा को लेकर लगातार बयान दिये जा रहे हैं और मौझूधधा सत्धाहरीधल की उपड़ निशाना भी साधा जा रहा है हम आपको बता दे कि दिल्ली हिंसा में करीब 42 लोगों के मारे जाने की पुष्टी हो चुकी है यह अधिकारिक आकड़े हैं यदि आप देश भर में किसी भी अधिकारिक आकड़े को देखते हैं तो जो उसकी सत्यता होती है खरीब उससे दोगनी होती है तो 42 की जगा कितने लोगों की मौत हुई होगी 84 होंगे 90 होंगे या यह संख्या 100 से भी अधिक हो गई होगी काफी लोग ला पता है यह नहीं मालूम पड़ रहा है कि उनकी मौत हुई है या वह गुम हो गया है अब दिल्ली में कहा गुम हो सकते हैं आप भी सोच सकते हैं जरूर उनकी हत्या हुई होगी लेकिन आने वाले समय में इसकी पुष्टी भी हो जाएगी कि आखिर ऐसे कितने लोग है जिनकी हत्या हुई है इस हिंसा को लेकर बांगलादेश में शेख मुजीबुर रहमान की सौवी जैनती थी उसको लेकर बांगलादेश की तरफ से प्रधान मंतरी नेंद्र मोदी को नियोता भेजा गया था लेकिन इससे पहले लगतार बांगलादेश खफा भी है भारत को लेकर कि उसने किस प्रकार से यह बात कह दी क्यों यह बात कही कि बंगलादेश में अल्प संख्यक समूदाय को निशाना बनाया जाता है इस से पहले प्रधान मंत्री मोधी जब यह बात बंगलादेश ने अपनी नाराज़गी जाहिर की थी तो प्रधान मंत्री मोधी अपने वक्तवियों में बंगलादेश का नाम भी हटाते हुए नज़रा रहे थे अफगानिस्तान और पाकिस्तान का नाम ले थे नज़रा रहे थे तो इस पर भी हमने कारिक्रम किया था कि आखिर ऐसा कौन सा डर है कि पहले आप बंगलादेश का नाम ले रहे थे लेकिन आप बंगलादेश का नाम ले ले से चू कर रहे हैं कि दिल्ली हिंसा को लेकर और इन बयानों को लेकर बांगलादेश के अंदर जो इस्लामिक पार्टियां राजनीतिक पार्टियां और गैर राजनीतिक संगठन भी हैं वह निकल कर सामने आए हैं और अपनी सरकार से सवाल कर रहा है कि आखर आप क्यों प्रधान मंत्री मोदी को नियोता दे सकते हैं आप इस नियोता को रद्द कीजिए अर्थात प्रधान मंत्री मोदी शेख मुझी रह्मान की सौवी जैनती पर बिलकुल मौजूद ही होंगे बंगला देश में हमने कहा था कि विदेशों में किरकिरी होनी है तो वह बास सामने बिलकुल आ रही है ब्रिटेन हो अमेरिका हो पाकिस्तान हो चलिया हम पाकिस्तान को अलग कर देते हैं वह तो आतंकवादी देश हैं उसकी बात को बिलकुल भी नहीं रखते हैं ल किया जा सकता थो क्या般 यह सभी कडम हैं क्या वाकई देश में राज अक्ता फैल चुकी है क्या सकते यह सकते है कि दिली पुलिस एक तरफा कारवाई कर रही है पक्षपात रवहिए इसका दिखाई दे रहा जाय कारी करें जादे जादे शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब अबश्य कर दें तब तक लिए जासत दीजिए धन्यवाद